नमस्कार, welcome to Bihar civils. मैं हूं Alok Singh और आज है thirtieth March 2022। आज के Bihar current affairs साथ में नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स भी डिस्कस करेंगे। PDF आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, आपका जो मॉक टेस्ट है वो ऑलरेडी चल रहा है TELEGRAM चैनल पे, तो TELEGRAM भी आप जाकर चेक कर सकते हो। First question, Bihar swimmers have won how many gold medals in the twenty first national para swimming championship? इक्कीसवीं राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप में भार, Bihar के तैराकों ने कितने स्वर्ण पदक जीते, कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता सात। Option A is the correct answer. सात गोल्ड मेडल जीत लिया और एक यहाँ पे सिल्वर, एक ब्रॉन्ज, यानी टोटल अगर मेडल की हम बात करें तो नौ मेडल Bihar के स्विमर्स ने जीते, पैरा स्विमर्स। ठीक है, ये जो चैम्पियनशिप था नेशनल पैरा स्विमिंग चैम्पियनशिप, ये उदयपुर में ऑर्गेनाइज किया जा रहा था। उदयपुर, उदयपुर कहाँ है? राजस्थान में। Next question, recently which international group has met with Bihar industry minister Shahnawaz Hussain? हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय समूह ने Bihar के उद्योग मंत्री शहनवाज हुसैन से मुलाकात की है? यहाँ पे आप पिक्चर देख पाओगे। ये कौन सा इंटरनेशनल ग्रुप है? ये अरबिक ग्रुप है GCC। Option D is the correct answer. GCC है गल्फ कॉपरेशन काउंसिल। ठीक है, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल ये सात कंट्रीज़ का ग्रुप है जो गल्फ रीजन में आते हैं, जैसे बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर, फिर है सऊदी अरबिया। कितने हुए? One two three four five का बहरीन, कुवैत, ओमान हो गया, कतर, सऊदी अरबिया और हो गया UAE, United Arab Emirates. Actually सात नहीं छः ही कंट्रीज़ का ये ग्रुप है। ठीक है, जैसे Bahrain, Kuwait, Qatar, Oman, Saudi Arabia और यूएई, ये छः कंट्रीज़ का ये ग्रुप है गल्फ़ कॉपरेशन काउंसिल, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा रियाद में। रियाद कहाँ पे है? ये है आपका सऊदी अरबिया में। ठीक है, Who has been elected as the president of Badminton Association of India? भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये हैं असम के chief minister Himanta Biswa Sarma. Option C is the correct answer. Next है यूएस यानी United States of America and Philippines military begins their largest combat drills Balikatan 2022 on which island? America और फिलीपींस की सेना ने किस द्वीप पर अपना सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास बालिकतन 2022 शुरू किया है? यानी कि पहले तो आपको यहाँ से ये नोट करना है, बालिकतन जो एक्सरसाइज है ये यूएस और फिलीपींस के बीच होता है, ठीक है। और इसको इस साल यानी 2022 में किस आइलैंड पे किया गया है? तो ये आइलैंड है Luzon island. Option B is the correct answer. और ये लुजोन आइलैंड जो है वो फिलीपींस का पार्ट है, ठीक है, फिलीपींस का पार्ट है Luzon island. Where has the police started Sunday street initiative? Police ने संडे स्ट्रीट पहल कहाँ शुरू की है? तो मुंबई पुलिस ने मुंबई में की है। Option B is the correct answer. Idea ये है कि संडे को पूरा एक स्ट्रीट पे कोई गाड़ियाँ जो हैं वो नहीं जाएगी, बिल्कुल उन्हें क्लोज़ कर दिया जाएगा कि कुछ घंटों तक यहाँ पे गाड़ियाँ आएगी जाएगी नहीं, ताकि उस संडे को क्या होगा कि लोग घर से बाहर निकलेंगे, सड़कों पे अपना थोड़ा सा घूमे उमेंगे या फिर योगा एक्सरसाइज वगैरह करेंगे। तो ये यहाँ पे इनिशिएटिव रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, article 355 of Indian constitution was in news due to violence in West Bengal, what does it refers to? भारतीय संविधान का अनुच्छेद 355 पश्चिम बंगाल में हिंसा के कारण चर्चा में था, यह क्या संदर्भित करता है? तो ये ऑप्शन से आपको बताने हैं। तो कि आर्टिकल 355 क्या है? देखिए वेस्ट बंगाल में रिसेंटली आपने सुना होगा एक जगह है बीरभूम, ठीक है, यहाँ पे करीबन 10 से 12 लोगों को जिंदा जला दिया गया। जी हाँ, 10 से 12 लोगों को जिंदा जला दिया गया और कहा जाता है कि जिसने जलाया है वो टीएमसी पार्टी यानी कि वहाँ की जो चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी की पार्टी से बिलोंग करते हैं वो लोग जिन्होंने ये जलाया है, ऐसा कहा जा रहा है। फिर अब इतना बड़ा वायलेंस हुआ कि ऐसे जला दिया गया, तो लोग अब मांग कर रहे हैं कि सेंटर को आर्टिकल 355 यहाँ पे इम्पोज कर देना चाहिए बंग-, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो ये इसलिए ही न्यूज़ में था। तो यही आपसे पूछा जा रहा है कि आर्टिकल 355 है क्या। तो ये है duty of union to protect states against external aggression and internal disturbance. Option A is the correct answer. यानी कि बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति के खिलाफ राज्यों की रक्षा करने की संघ का कर्तव्य है। यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ये ड्यूटी है कि अगर कुछ एक्सटर्नल अग्रेशन हो या फिर इंटरनल कोई डिस्टर्बेंस है किसी राज्य में, तो वो, अ, डायरेक्ट वहाँ से, अ, उसको प्रोटेक्ट कर सकती है हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। यानी कि अगर आर्टिकल 355 इम्पोज कर दिया जाता है वेस्ट बंगाल में, तो वहाँ की लॉ एंड ऑर्डर सब कुछ बिल्कुल, अ, एक तरह से कहिए कि बस ख़त्म ही हो जाएगा। कुछ किसी का कुछ भी कोई लॉ एंड ऑर्डर काम नहीं करेगा, डायरेक्ट अब सेंट्रल गवर्नमेंट की हर चीज़ काम करेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट जो बोलेगी वहाँ पे वही होने वाला है। ऐसा हो जाता है आर्टिकल 355 अगर इम्पोज कर दिया जाए, ठीक है। और इसका किस केस में, तो आपको प-, यहाँ हमने बता दिया, एक्सटर्नल एग्रेशन हो या फिर इंटरनल कोई डिस्टर्बेंस होता है तो, और यहाँ पे इंटरनल डिस्टर्बेंस दिख रहा था तो इसलिए लोग आर्टिकल 355 का मांग उठा रहे थे। Next question, who has won the Oscar award 2022 in the category best actor? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार 2022 किसने जीता है? तो ऑस्कर अवार्ड 2022 अ, मिल गए हैं, मिल चुके हैं। अब इनका ये जो बेस्ट एक्टर कौन रहा, तो बेस्ट एक्टर रहे Will Smith. Option D is the correct answer. Hollywood actor हैं और काफ़ी बार इन्हें एक्चुअली, अम, अवार्ड्स मिल चुके हैं, काफ़ी फेमस हैं विल स्मिथ, ठीक है। इनका एक, अ, मूवी था किंग रिचर्ड, इस मूवी के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। और देखिए ऑस्कर अवार्ड तो नॉर्मली बोलचाल की भाषा में बोलते हैं इसको, हालांकि बोलते हैं एकेडमी अवार्ड्स, ठीक है। ऑफिशियली ये एकेडमी अवार्ड्स है और इस बार का जो एकेडमी अवार्ड्स है कौन सा एडिशन है, नाइन्टी फोर्थ एडिशन है एकेडमी अवार्ड का, तो ये याद रखिएगा। अच्छा, तो यहाँ हो गया बेस्ट एक्टर। बेस्ट एक्ट्रेस कौन रही?
जेसिका कैस्टेन। जेसिका कैस्टेन रही बेस्ट एक्ट्रेस, जिनकी एक मूवी थी the eyes of Tammy Faye. Best director, बस ये तीन चीज़ें याद रखिए ज़्यादातर मोस्टली, और भी कुछ इंपॉर्टेंट हो गए तो मैं आने वाले वीडियोस में आपको बताता ही रहूँगा, ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा नहीं, ठीक है। तो बेस्ट डायरेक्टर है जेन कैम्पियन, इनकी, इन्होंने डायरेक्ट किया था एक movie the power of the dog. Next, which state government has approved a drinking water project for 120 villages? किस राज्य सरकार ने 120 गांवों के लिए पेयजल परियोजना को मंजूरी दी है? तो कर्नाटका गवर्नमेंट ने। Option B is the correct answer. और कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु। चीफ मिनिस्टर हैं बसवा बोम्मई। नेक्स्ट है, decentralised waste management technology park has been inaugurated recently in which city? विकेंद्रीकृत अपशिष्ट प्रबंधन प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन हाल ही में किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया है ईस्ट दिल्ली में। Option C is the correct answer. और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल। दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है और कैपिटल भी है दिल्ली आ, हमारे भारत का। और अरविंद केजरीवाल हेड हैं, इनकी पार्टी है आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी ने इस बार के चुनाव में लेजिस्लेटिव असेंबली पंजाब की लेजिस्लेटिव असेंबली का इलेक्शन जीत लिया है और पंजाब में आम आदमी पार्टी का रूल है, यानी कि चीफ मिनिस्टर हैं भगवंत मान। नेक्स्ट है, which city is the most noise polluted city globally as per UNEP, यानी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम।
यूएनईपी के अनुसार विश्व स्तर पर सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण वाला शहर कौन सा है? आपको पता होगा पॉल्यूशन दो तीन तरह के, मेनली मेनली दो तीन तरह के पॉल्यूशन होते हैं। एक तो यहाँ पे आप देख रहे हो नॉइज़ पॉल्यूशन, फिर है एयर एयर पॉल्यूशन, ठीक है, फिर वाटर वाटर पॉल्यूशन। तो ये सब कुछ इम्पोर्टेंट पॉल्यूशन के टाइप्स हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं नॉइज़ पॉल्यूशन में सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी कौन सा है। पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी है बांग्लादेश की capital Dhaka. Option A is the correct answer. और ढाका नंबर वन पे है पॉल्यूशन में आउट ऑफ 61 सिटीज़। एक रिपोर्ट यूएनईपी जो है इसने एक रिपोर्ट निकाली जिसका नाम है एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट 2022। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ढाका दुनिया का सबसे ज़्यादा नॉइज़ पॉल्यूटेड सिटी है और सेकंड पोजीशन पे कौन है? उत्तर प्रदेश। जी हाँ, भारत का उत्तर प्रदेश का एक शहर है मुरादाबाद, ये है दुनिया का second most polluted noise polluted city. और थर्ड कौन है? पाकिस्तान का शहर इस्लामाबाद, ये है third most polluted noise polluted city. आप कभी-कभी आपको ये भी लगता होगा कि अच्छा नॉइज़ पॉल्यूशन का कोई लेवल तो होता होगा। जी हाँ, तो W H O World Health Organization जो है इसने एक गाइडलाइंस जारी कर रखे हैं कि अगर पचपन, पचपन, पचपन डेसिबल से अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, रेसिडेंशियल एरिया की हम बात कर रहे हैं जहाँ पे लोग रहते हैं, रेसिडेंशियल एरिया में अगर 55 डेसिबल से साउंड फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो वहाँ पे पॉल्यूशन हो रही है, ठीक है। और यानी और पॉल्यूशन हो रही है यानी कि वो आपके हेल्थ के लिए हार्मफुल है। और यही अगर इंडस्ट्रियल एरिया की अगर हम बात कर दें तो इंडस्ट्रियल एरिया में 70 डेसिबल, अगर 70 डेसिबल से ऊपर अगर इंडस्ट्रियल एरिया में नॉइज़ पॉल्यूशन है तो फिर यहाँ पे भी हार्मफुल है हेल्थ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, central government has designated which date to be celebrated as national dolphin day. तो केंद्र सरकार ने किस तारीख को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाना तय किया है? तो चलिए एक और डेट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, उनके लिए एक और डेट रेडी हो चुका है और वो है fifth October. Option C is the correct answer. तो अब से नेशनल डॉल्फिन डे, डॉल्फिन जो है इसको कंजर्व करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए हम अब हर साल फिफ्थ अक्टूबर को नेशनल डॉल्फिन डे ऑब्जर्व करेंगे। और ये डिसीज़न लिया गया है, सिक्सटी सेवेंथ मीटिंग था, सिक्सटी सेवेंथ मीटिंग किस चीज़ का? Standing committee, standing committee of national board, national board for wild life, standing committee of national board for wild life का ये सिक्सटी सेवेंथ मीटिंग था, ठीक है। इसमें ही हमारे जो union minister for environment and forest and climate change हैं भूपेंद्र यादव, ये इन्होंने ही ये डिसीज़न यहाँ पे लिया है कि अब हम फिफ्थ अक्टूबर को नेशनल डॉल्फिन डे मनाएंगे। अच्छा, देश का पहला डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ पे है? डॉल्फिन सेंचुरी ये देश का एकमात्र डॉल्फिन सेंचुरी है और वो कहाँ पे है? भागलपुर में। और ये सॉरी विक्रमशिला डॉल्फिन सेंचुरी, ठीक है, ये है विक्रमशिला डॉल्फिन सेंचुरी, देश का एकमात्र डॉल्फिन सेंचुरी है और वो मिलेगा Bihar के भागलपुर में, ठीक है। इतना ही नहीं, और भी कुछ डेट्स रिसेंटली ऐड किए गए हैं जिसको कुछ सेलिब्रेट किया जाएगा। जैसे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पंद्रह फरवरी को एज शहीद दिवस मनाने की बात कही है, तो ये डिक्लेयर की है शहीद दिवस हम पंद्रह फरवरी को ऑब्जर्व करेंगे। आ, किस याद में? तो मुंगेर के तारापुर में जो मसैकर हुआ था नाइनटीन थर्टी टू में, उन शहीदों के याद में हम पंद्रह फरवरी को शहीद दिवस ऑब्जर्व करेंगे। फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने सोलह जनवरी को एज स्टार्टअप डे ऑब्जर्व करने के लिए डिक्लेयर कर दिया है। क्या मनाया जाएगा? Startup day. फिर पंद्रह नवंबर को डिक्लेयर किया गया है कि पंद्रह नवंबर को एज जनजातीय जनजात जनजाति गौरव दिवस, जनजातीय गौरव दिवस हम ऑब्जर्व करेंगे कि पंद्रह नवंबर को बिरसा मुंडा का जन्मदिन होता है, ठीक है। पीएम मोदी ने यह भी डिक्लेयर किया है कि छब्बीस दिसंबर को हम ऑब्जर्व करेंगे एज वीर बाल दिवस।
ठीक है, ये हम 26 दिसंबर को ऑब्जर्व करेंगे। पीएम मोदी ने डिक्लेयर किया है फोर्टीन्थ अगस्त को हम ऑब्जर्व करेंगे partition horrors, partition horrors remembrance day. ठीक है, 14 अगस्त को, क्योंकि 14 अगस्त को पार्टीशन हुआ था तो पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे हम मनाएंगे, क्योंकि 14 अगस्त को मास मा-, राइट्स फैले थे, वायलेंस हुए थे, जिसके याद में हम ये, उम, ऑब्जर्व करेंगे। तो ये कुछ डेट्स थे जो रिसेंटली जोड़े गए हैं, अ, सेलिब्रेट करने के लिए दिवस। नेक्स्ट एंड आज का last question, Ritu Khanduri has become the first women speaker of the Legislative Assembly of which state? Ritu Khanduri किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी है? तो रितु खंडूरी बन चुकी हैं महिला speaker of Uttarakhand. Option B is the correct answer. आपको मालूम होगा उत्तराखंड में भी इस साल, अ, इलेक्शन था जिसमें, अ, फिर से बीजेपी यहाँ पे रूल में आई है। बीजेपी फिर से उत्तराखंड में, अ, लेजिस्लेटिव असेंबली का इलेक्शन जीत चुकी है। और कौन है यहाँ पे चीफ मिनिस्टर? पुष्कर सिंह धामी, ये हैं chief minister of Uttarakhand. Governor कौन है? गुरमीत सिंह। क्योंकि चीफ मिनिस्टर का जो है, अ, ओथ, शपथ कौन दिलाता है? गवर्नर, राज्यपाल। तो ये था आज का current affairs. Thank you for watching Bihar civil. See you in the next video. जय हिंद।